हेलो Sagittarius, मैं हूं Kirron Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए 2024 के next four months, that is May, June, July, August की रीडिंग। आई होप कि आपने 2024 के फर्स्ट फोर मंथ्स की रीडिंग देख ली है और अगर नहीं देखी है तो इस वीडियो के एंड में आपको 2024 के फर्स्ट फोर मंथ्स एंड 2024 के लास्ट फोर मंथ्स के लिंक मिल जाएंगे। आप क्लिक करके देख सकते हैं, आप मेरे चैनल को भी विजिट कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ मई, जून, जुलाई, अगस्त 2024 की रीडिंग शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं king of cups reverse and sorrow. और पिछली रीडिंग में हमने देखा था, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल 2024 की रीडिंग में देखा था कि कुछ अनफेयर चीज़ें रह रही हैं, स्पेसिफिकली you know उन फोर मंथ्स के एंड में। और मैजिशियन रिवर्स के कार्ड में भी हमने देखा था कि आप या तो ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर या ओवरऑल ही, या फिर कोई सिचुएशन, कोई इंसान है जो थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं। और कहीं देखिए वही एनर्जीज इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में कंटिन्यू भी होती हुई दिख रही हैं। अब देखिए कोई चीज़ अगर आपको एंड ऑफ दोज फोर मंथ्स में परेशान कर रही है तो एकदम से तो ख़त्म हो नहीं जाएगी, और कुछ यही यहाँ पर कार्ड्स भी कह रहे हैं। सौरो का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है या फिर आप थोड़ा सा उदास हो रहे हैं। And king of cups reverse का कार्ड भी कहीं इमोशनली लो फील करने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, क्योंकि ये किंग ऑफ कप्स का कार्ड है, रिवर्स है, तो कुछ Sagittarius के लिए कोई मेल फिगर हो सकते हैं या फिर कोई फीमेल हो सकती है मैस्कुलिन एनर्जीज़ की, जिनकी वजह से आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं। और देखिए किसी रिलेशनशिप, किसी you know ऐसी चीज़ की वजह से जिसके साथ आप बहुत इमोशनली कनेक्टेड हैं, जिनके लिए या फिर चीज़ भी हो सकती है, नॉन लिविंग कोई चीज़ हो सकती है, आपके मन में बहुत प्यार है, उसकी वजह से कहीं एक उदासी, एक परेशानी आप ज़्यादा महसूस करते हुए दिख रहे हैं। यानी कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों की वजह से आप उतना परेशान नहीं हो रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि उस तरफ से या फिर वो एक रीज़न आपकी परेशानी, उदासी का नहीं रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि सौरों के ऊपर किंग ऑफ कप्स का कार्ड है और कप्स कहीं रिलेशनशिप्स, प्यार, मोहब्बत को रिप्रेजेंट करते हैं, कहीं you know feelings की बात करते हैं, सेंटिमेंट्स की बात करते हैं। तो इन्हीं रीजंस की वजह से आप थोड़ा सा उदास होते हुए दिख रहे हैं। वैसे देखिए ये जनरल रीडिंग है तो इक्का दुक्का लोगों के लिए मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ें भी रह सकती हैं जो आपको किसी लेवल पे परेशान कर रही हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी ज़्यादा इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स, प्यार, मोहब्बत, लव, रिलेशनशिप्स एक रीज़न आपकी उदासी का रहते हुए दिख रहे हैं। और इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है Sagittarius.
क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इन फोर मंथ्स के स्टार्टिंग की एनर्जीज़ हैं, ये आपकी पूरी लाइफ की एनर्जीज़ नहीं हैं। और अभी हम आगे भी देखेंगे क्या होता है, तो कैसे you know इस एनर्जी को आप बदल के या फिर you know अपने एक्शंस को आप बदल के चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। आपने सिर्फ और सिर्फ उस पर ही फोकस करना है। मैंने रीडिंग के स्टार्टिंग में ही आपको कहा था कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है, कंसल्टेंसी के लिए होता है और आपने इसी इंटेंशन के साथ इस रीडिंग को देखना है। अगर आपको पहले से ही दिख रहा है कि आप थोड़ा सा उदास परेशान हो सकते हैं और रिलेशनशिप, कनेक्शंस, प्यार, मोहब्बत एक रीज़न ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, तो अगर आप 2024 की स्टार्टिंग में ही एक डिटैच्ड तरीके से चीज़ों को डील करते हैं, मैं ऐसा भी कह सकती हूँ डिटैच्ड अटैचमेंट रखते हैं। और यहाँ पर देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों के साथ या रिलेशनशिप्स में ही ऐसी एनर्जीज रखें, कभी-कभी प्रोफेशनल फ्रंट में भी किसी गोल, किसी मकसद के लिए जब हम बहुत अटैच हो जाते हैं, ऑब्सेसिव हो जाते हैं, तब भी हम परेशान होते हैं। तो गीता में लिखा हुआ है ना, कर्म करें फल की इच्छा ना करें। तो ऐसी एनर्जीज़ में अगर आप रहते हैं, फिर चाहे वो कोई भी चीज़ हो, कोई रिलेशनशिप हो, आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई प्रोजेक्ट हो, कोई चीज़ हो, कोई आउटकम हो, कोई गोल हो, तो आप बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं होते हैं। तो यहाँ पे देखिए शुरू से ही अगर एक अटैच्ड डिटैचमेंट वाली एनर्जीज़ आप रखते हैं, एक सरेंडर मोड में रहते हैं, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, एक बैलेंस मेंटेन करते हैं। और हमने देखा भी था पिछले you know reading में कि आप एंड में जो भी हो रहा है एक बहुत ज़बरदस्त बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं या फिर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर पाते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग बहुत ग्रेट नहीं होती हुई दिख रही है एंड मिड में भी टॉवर का कार्ड कहीं बहुत ग्रेट एनर्जीज की बात नहीं करता है। टॉवर का कार्ड सडनली किसी सिचुएशन में से बाहर निकलने की बात करता है, जो कि एट टाइम्स एक रिलीफ लेकर आती है, एक सुकून लेकर आती है, लेकिन ये निकलना कहीं अनकंफर्टेबल हो जाता है, निकलना कहीं you know थोड़ा सा मुश्किल या फिर थोड़ा सा परेशान कर देता है। तो टॉवर का कार्ड किसी चीज़ के टूटने की, किसी चीज़ के बिखरने की बात करता है। या देखिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको कहूँ तो होता है ना, जब तूफ़ान आता है तो चीज़ें तहस-नहस हो जाती हैं और थोड़ी सी प्रॉब्लम भी होती है, परेशानी भी होती है, लेकिन उसके बाद एकदम से एक शांति होती है, एक सुकून होता है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने नहीं डरना है Sagittarius, आपने सिर्फ और सिर्फ you know थोड़ा सा पहले से कॉशियस रहना है, कॉन्शियस रहना है। कोई भी चीज़ में अगर आपको लगे कि आप इन्वॉल्व होंगे, आप हर्ट हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं या फिर किसी भी तरीके का रिस्क है, तो आपने नहीं वो चीज़ को करना है। और अगर आप स्टार्टिंग में ही ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे तो टॉवर वाली एनर्जीज़ को किसी हद तक आप अवॉइड भी कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ में आने से रोक सकते हैं। लेकिन अगर आप अवेयर नहीं रहे, जो कि हमने पिछली रीडिंग में कहा था, तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। और देखिए यही मकसद भी होता है Tarot Reading का। और यहाँ पर देखिए कंपैरिजन का कार्ड भी कहीं एक बहुत लॉजिकल एनर्जीज़ की बात करता है, अनफेयर एनर्जीज़ की बात करता है। और हो सकता है कि आपके मन में कोई कंपैरिजन चल रहा है या फिर आप you know किसी चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं या आपके आसपास के जो लोग हैं, प्रोफेशनल फ्रंट कुछ के लिए हो सकता है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, वो आपको बहुत ज़्यादा कंपेयर कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी किसी भी सिचुएशन में से सडनली आप बाहर निकल रहे हैं, सडन चेंजेस आ रहे हैं एंड किसी चीज़ को आपने बड़ी शिद्दत से प्यार से बनाया तो हो सकता है किसी लेवल पे वो टूट रही है, या फिर किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत सफोकेशन महसूस कर रहे थे तो उसमें से आप निकल रहे हैं। और हमने देखा भी पिछले फोर मंथ्स के एंड में, that is January, February, March, April के एंड में आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे थे और इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। हो सकता है मिड ऑफ दीज फोर मंथ्स में आप सडनली इसमें से बाहर निकल रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पे ओवरऑल की एनर्जीज़ के लिए डिलीवरेंस का कार्ड है जो कि रिलीफ और सुकून की बात करता है। तो डेफिनेटली ये सडनली you know बाहर निकलना थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी अनकंफर्टेबल ज़रूर रहेगा, लेकिन एक सुकून, एक पीस आपकी लाइफ में लाता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ फोर मंथ्स की रीडिंग है और हम यहाँ पर भी मिड ऑफ दीज फोर मंथ्स की ज़्यादा बात कर रहे हैं, तो कोई बहुत बड़ी चीज़ें नहीं रहेंगी। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन अदरवाइज़ फिर से मैं कहूँगी छोटी-मोटी चीज़ें कभी-कभी हमें बहुत परेशान करती हैं या फिर हम उनको मन में बहुत बड़ा बना लेते हैं जिसकी वजह से हम परेशान होते हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। फिलहाल मिड ऑफ दीज फोर मंथ्स बहुत ग्रेट नहीं जाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन एंड ऑफ दीज फोर मंथ्स के लिए शेयरिंग का कार्ड कहता है कि कहीं एक you know sharing caring वाली एनर्जीज आपकी लाइफ में रह रही हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो कोई फीमेल या फिर मेल फिगर जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव सी एनर्जीज रह सकती हैं, बहुत एक लव केयर आपको मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर आपकी ही ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे आप लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, लोगों से इंटरैक्ट कर रहे हैं। कहीं you know एक काफ़ी आप अपनी चीज़ें, अपनी बातें, अपनी फीलिंग्स, इमोशंस किसी खास इंसान के साथ या ओवरऑल शेयर कर रहे हैं। एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इस टाइम पीरियड में आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट, करियर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर कोई भी गोल, कोई भी मकसद अगर आपने अपनी लाइफ के लिए बनाया है, आप उसके लिए बहुत डेडिकेटेडली, बहुत डिवोटेडली एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई स्किल, कोई नॉलेज इस टाइम पे आप गेन कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमारी पढ़ाई ख़त्म हो जाती है, हम इंटर्नशिप कर रहे होते हैं या फिर अपने प्रोफेशन से ही रिलेटेड हम कोई नई स्किल सीख रहे होते हैं, कोई नॉलेज गेन कर रहे होते हैं।
या you know अगर हम हाउसवाइफ हैं तो भी कहीं you know और हाउसवाइफ में जैसे होता है कि कुकिंग से रिलेटेड या कोई भी चीज़ हम सीख रहे हैं और बहुत एक डिवोशन, डेडिकेशन, ओवर एफर्ट भी किसी भी चीज़ के लिए करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है और बहुत सारे Sagittarius देख रहे हैं, तो ज़्यादातर के लिए प्रोफेशनल फ्रंट करियर रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन कहीं एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड एफर्ट की बात करता है, डिवोशन और डेडिकेशन के साथ चीज़ों को करने की बात करता है, तो किसी चीज़ के लिए ऐसी ही एनर्जीज रह रही हैं। पर्सनल फ्रंट में कोई चीज़ हो सकती है, प्रोफेशनल फ्रंट करियर भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड फिर से मैं कहूँगी किसी फीमेल या फिर मेल जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज़ रहती हुई दिख रही हैं, बहुत उनकी तरफ से एक केयरिंग लविंग एनर्जीज़ रहती हुई दिख रही हैं, या फिर आप शेयरिंग वाली एनर्जीज़ में रह रहे हैं। अब ओवरऑल के लिए डिलीवरेंस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी इन फोर मंथ्स में हो रहा हो, कहीं एक रिलीफ ये फोर मंथ्स आपके लिए लाते हुए दिख रहे हैं, एक सुकून लाते हुए दिख रहे हैं। एंड अगर हम गाइडेंस के तौर पे देखें तो ये कार्ड कहता है कि किसी भी चीज़ को अगर आपने बहुत टाइटली पकड़ कर रखा हुआ है तो उसको ज़रूर आप लेट गो करें। जब तक आप उस चीज़ को पकड़ कर बैठे रहेंगे तब तक कहीं एक हैप्पीनेस जॉय नहीं महसूस कर पाएंगे। तो फिर से मैं कहूँगी एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज़ में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा इन फोर मंथ्स में रहना। जो भी चीज़ अगेन आपको सर्व नहीं कर रही है, परेशान कर रही है, उसको रिलीज़ करें। जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं, विलिंग हैं, उनको वेलकम करें। एंड किसी चीज़ से फ्री होते हुए दिख रहे हैं और हमने देखा भी कि आप थोड़ा सा परेशान हो रहे थे, कहीं एक अनसेटलिंग सी एनर्जीज थी, तो कहीं इन्हीं सब चीज़ें जो आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, जो एक ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ में क्रिएट कर रही थी, इन फोर मंथ्स के एंड में कहीं आप उनसे बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, उनसे फ्री होते हुए दिख रहे हैं। एक लिबरेशन वाली एनर्जीज, एक फ्रीडम वाली एनर्जीज इन फोर मंथ्स के एंड में आती हुई दिख रही हैं। जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, कहीं उसका एक सल्यूशन, उसका एक हल आपको मिलता हुआ दिख रहा है। तो कुल मिलाकर देखें तो you know ये फोर मंथ्स भी उतने बुरे नहीं जाते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि कहते हैं ना all's well that ends well. And ये था Sagittarius आप लोगों के लिए मई, जून, जुलाई, अगस्त 2024 की रीडिंग। और अगर आप लास्ट फोर मंथ्स को देखना चाहते हैं तो उसके लिए सेपरेट वीडियो है, इस वीडियो के एंड में लिंक है, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं।